स्वागत है आप सभी का स्पोर्ट्स पोस्ट की खास पेशकश में, मैं शिवा आपके साथ। वर्ल्ड कप 2023 का आज 26वां मैच है। मैच होना है साउथ अफ्रीका वर्सेस Pakistan के बीच। एक तरफ जहां साउथ अफ्रीका है जो इस वर्ल्ड कप में शानदार प्रदर्शन करते हुए एक तरीके से सभी को पीछे छोड़ते हुए काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रही है, वहीं पर दूसरी तरफ Pakistan की टीम है जिसने शुरुआती मुकाबले में जीत हासिल करने के बाद भारत से हार के बाद वो लगातार उसकी जो रेल है वो पटरी से उतर गई है जीतने वाली, और वो लगातार हार का सामना करना पड़ा। इवन उसको अफगानिस्तान के सामने भी हार का सामना करना पड़ा। अब उसके बाद उसके सेमीफाइनल में जाने के चांसेस तो कम हुए ही हुए हैं, उसके अलावा वहां पर BabarAzam की कप्तानी के ऊपर भी बड़े सारे सवाल हो गए। और आज Pakistan टीम के लिए करो या मरो यानी कि do और डाई का मुकाबला होने वाला है Chennai के एम ए चिदम्बरम स्टेडियम में, जहां पर दोनों टीमें आपस में भिड़ेंगी। वहां से जो बड़ी खबर आ रही है उसके अनुसार यह है कि वहां पर Pakistan ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी का फैसला किया है, यानी कि पहले बल्लेबाजी का फैसला किया, जो अभी इस वर्ल्ड कप 2023 का इतिहास रहा है इस पिच पर उसके विपरीत जाकर फैसला किया, यानी कि चार मैच हुए जहां पर रन को चेस करने वाली टीम ने यहां पर जीत हासिल करी है। पर BabarAzam ने आज कुछ अनोखा, कुछ नया चूज किया, यानी कि कुछ नए फैसले लेने की कोशिश करी और जो ट्रेंड चल रहा है उसको पीछे छोड़ते हुए उसके अलग उन्होंने यहां पर टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी का फैसला किया है। आपको बता दें कि आज का मैच Pakistan के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। वहीं पर साउथ अफ्रीका के लिहाज से आज की जीत उसको पॉइंट्स टेबल पर नंबर वन पर पहुंचा सकती है और भारत से वो ताज छीन सकता है। तो उसके लिए भी सेमीफाइनल का रास्ता आज से आसान हो जाएगा अगर वो Pakistan को हरा पाती है। वहीं पर Pakistan अगर इस मैच को हारती है तो उसके आने वाले मैच भी अगर वो जीत सकती है तो उसके ज़्यादा से ज़्यादा दस अंक होंगे, यानी कि टॉप फोर यानी कि सेमीफाइनल में जाने के उसके राह पूरी तरीके से खत्म हो जाएंगे। उस लिहाज से आज ना सिर्फ BabarAzam को एज अ कप्तानी पारी खेलनी होगी, बल्कि पूरे Pakistan, चाहे वो फील्डिंग डिपार्टमेंट हो, चाहे वो गेंदबाजी हो, चाहे वो बैटिंग डिपार्टमेंट हो, हर किसी को अपना हंड्रेड परसेंट देना पड़ेगा ताकि इस मैच को जीते, एक कॉन्फिडेंस बिल्डअप करे और यहां से एक राह पकड़े और टॉप फोर के लिए लड़ाई लड़े। तो आपको बता दें कि जो टॉस होने के बाद टीम, टीम आई है दोनों टीमों की, साउथ अफ्रीका ने काफ़ी सारे चेंजेस करे, कप्तान बावुमा वापस आ गए और उनके अलावा तीन चेंजेस हुए इस पूरी टीम में। वहां पर एक जो खास चेंज किया साउथ अफ्रीका ने वो है शम्सी के रूप में, यानी कि जो उन्होंने, आपको पता है कि जो Chennai का माहौल होता है, जो Chennai की पिच होती है, वहां पर स्पिनर्स का बोलबाला होता है, तो उस लिहाज से वहां पर शम्सी को वापस वापसी लेकर आया और उनके स्टार गेंदबाज कगिसो रबाडा भी आज टीम में वापसी कर रहे हैं। उसके अलावा टीम बाउमा भी एज अ कप्तान वापस आ चुके हैं। तो उस लिहाज से बाकी प्लेइंग इलेवन उनकी वैसी ही है। बात करें Pakistan की तो Pakistan की टीम आ, आपको बता देते हैं, अब्दुल्ला शफीक है, इमाम उल हक हैं, BabarAzam, मोहम्मद रिजवान, सऊद शकील, शादाब खान, इफ्तिखार अहमद, मोहम्मद नवाज, शाहीन अफरीदी, मोहम्मद वसीम, हारिस राउफ। कुछ इस तरीके से Pakistan की टीम है। आपको World Cup के लिहाज से बता दें कि World Cup में अभी तक इन्होंने Pakistan इनसे सिर्फ मात्र दो मुकाबले जीतने में कामयाब रही है। Pakistan 2019 वाला मुकाबला इन्होंने आखिरी World Cup में जीता था और उसके अलावा I guess 2015 के मुकाबला इन्होंने अपने नाम किया था। और आपको इस चेपॉक का इतिहास बताएं तो चेपॉक में अब तक 27 वनडे मैच वनडे मैचों में पांच बार ही ऐसा हुआ जब कोई टीम 300 का आंकड़ा छू छू सके, जबकि 12 बार यहां टीमें 200 रन के पहले ही ऑल आउट हुई हैं। यानी कि यहाँ बाकियों के मुकाबले यहाँ पर स्पिनर्स या गेंदबाज को कहें बोलबाला रहता है। और आज जिस पिच पर, यानी कि Chennai के मैदान पर तो हो रहा है मैच, पर जिस पिच पर आज का मुकाबला होने वाला, जो सोर्सेज से खबर मिली है उसके अनुसार ये है कि वो जो पिछला मुकाबला जिस पिच पर हुआ था न्यूजीलैंड वाला, उसी पिच पर आज का मुकाबला है। यानी कि यहाँ पर आपने देखा होगा पिछले मुकाबले में तेज गेंदबाजों को मदद मिली थी, तो हो सकता है स्पिनर्स का बोलबाला तो रहता है, पर आज यहाँ पर तेज गेंदबाजों को भी थोड़ी बहुत मदद मिल सकती है। पर Chennai का हम कहते हैं कि वहाँ पर जो स्पिनर्स हैं उनको तो मदद मिलती ही मिलती है, तो उनको मदद मिलेगी। और इसी को देखते हुए कप्तान बाउमा ने शम्सी को यहाँ पर वापसी कराई है अपनी टीम में। तो आपको बताते कि देखो, आपको हमने ये बताया कि अभी तक चार मुकाबले हुए इस ग्राउंड पे, तीन बार जिस टीम ने चेज किया उसने इस मुकाबले को जीता। पर BabarAzam ने ये फैसला क्यों लिया, उन्होंने टॉस पर क्या बोला, आपको ये भी बता देते हैं कि we will bat first, every match is important now and we are focusing on that, all department we need to improve, fielding specially. यानी कि वो अपने वो इंप्रूवमेंट की बात कर रहे हैं जो बैटिंग बॉलिंग है, और उन्होंने बोला हर एक मुकाबला बहुत इंपॉर्टेंट है। We need to stick together and discuss how to get better. I am happy to do, do well myself now. Two changes, Hasan Ali is sick, so Wasim, JR comes in, Nawaz is also back. यानी कि उन्होंने अपने वो पिछले परफॉर्मेंस से खुश है, जहां पर उन्होंने I think सत्तर रन की पारी खेली थी और उससे पहले तो वो फ्लॉप रहे हैं, तो वो अपने आप से काफ़ी खुश नजर आ रहा है। अब देखना होगा अगर आज Pakistan हारती है तो Pakistan में बवाल तो होगा ही होगा, पर BabarAzam की कप्तानी भी जा सकती है। तो मैच कुछ ही देर में शुरू होने वाला है। तो आपको बता दें कि यहाँ पर टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी का फैसला। अब देखना होगा कि यहाँ पर यहाँ पर ये Pakistan कितने रन का स्कोर साउथ अफ्रीका की मजबूत टीम के सामने दे सकते हैं। आपके साथ दोबारा जुड़ेंगे जैसे इस पे कोई अपडेट आएगी। अभी के लिए दीजिए इजाजत, देखते रहिए स्पोर्ट्स पोस्ट की खास पेशकश को।